Hello and welcome again to Pathfinder. India और U A E ने अपना जो पहला free trade agreement है इसको फाइनलाइज कर दिया है। U A E India का थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, पहले पे चाइना है, फिर यू एस ए है और थर्ड नंबर पे U A E का नंबर आता है। तो ये जो FTA यहाँ पे साइन हुआ है बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट हो जाता है। दोनों देशों के बीच में यहाँ पे ये टारगेट किया जा रहा है कि आने वाले सालों के अंदर बायलेटरल जो trade है वो हंड्रेड बिलियन डॉलर को यहाँ पे क्रॉस हो जाए। एट प्रेजेंट अगर हम देखेंगे दो हज़ार इक्कीस का जो कैलेंडर ईयर था वहाँ पे India चाइना का bilateral trade one twenty five billion था और India यू एस ए के बीच में हंड्रेड थर्टीन बिलियन डॉलर का trade हुआ था। तो जबकि U A E के साथ अगर हम देखें तो कोरोना से पहले अगर दो हज़ार उन्नीस की बात की जाए लगभग साठ बिलियन के आसपास हमारा bilateral trade था। यहाँ पे टारगेट कर रहे हैं आने वाले पाँच सालों में हम हंड्रेड बिलियन तक जा सकते हैं with the help of this free trade agreement और to be very accurate comprehensive economic partnership agreement. ये आ, आ, अभी हम जब डिस्कशन करेंगे तो यहाँ पे ये भी देखेंगे कि ये जो free trade agreement होता है, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट है या C E C A cooperation agreement है, प्रेफरेंशियल trade agreement है, इनमें क्या फ़र्क होता है, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो पूरा का पूरा कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट या free trade agreement है, यहाँ पे <clears throat> किस तरह से हम आगे जा रहे हैं, India को क्या बेनिफिट होगा, ये पूरा इशू यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करते हैं। आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj. मेरा टेलीग्राम चैनल है जिस पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। पी डी एफ और इंपॉर्टेंट सेशंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये जो लिंक है अनअकैडमी की फ्री क्लासेस के लिए आप इसको फॉलो कर सकते हैं। डेली शाम को साढ़े आठ बजे आपकी crack prelims M C Q series चल रही है जिसके लिए आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी पे अपनी complete preparation pre mains optional के लिए आप अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं, जहाँ पे एक साल की जो फीस है फोर्टी फाइव थाउजेंड के साथ आपको अवेलेबल है। अभी दो हज़ार बाईस के लिए आपकी जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं इनको इंक्रीज़ किया गया है लगभग बीस प्रतिशत से, तो definitely you can go for the preparation in a targeted way. देखिए trade agreement क्या होते हैं, बेसिकली जो दो देश हैं या दो रीजन अगर हम बात करें तो दो देशों के बीच में जो व्यापार हो रहा है, जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो रहा है, उस पर काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्शन होते हैं। जैसे जो टैरिफ है, जो टैक्स लगाए जाते हैं, कस्टम ड्यूटी वगैरह हो गए ये सब, और नॉन टैरिफ बैरियर में आते हैं, मान लीजिए आपने कोटा फिक्स कर दिया इतना ही क्वांटिटी के अंदर कोई चीज़ आ सकती है, तो ये जो रेस्ट्रिक्शन है trade agreement के माध्यम से इन रेस्ट्रिक्शन को बहुत कम कर दिया जाता है ताकि दोनों देशों के बीच में या रीजन्स के बीच में trade जो है वो इंक्रीज हो सके। Trade agreements normally cover goods and services. Generally ये क्या है, वस्तुएं और सेवाओं, जैसे वस्तुओं में कोई भी हो गई, इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, फर्नीचर है, कपड़े हो गए, सर्विसेज में बैंकिंग है, फाइनेंसेज है, एटसेट्रा, ये आएंगी, मेडिकल सर्विस, एजुकेशनल सर्विसेज। कुछ trade एग्रीमेंट्स क्या करते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को भी कवर करते हैं, इन्वेस्टमेंट को भी कवर करते हैं, गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट कंपटीशन पॉलिसी इसको भी कवर करते हैं। तो इसलिए trade agreement के अंदर भी क्या हो गया, वेरियस डिग्रीज हो गई कि क्या क्या चीज़ें आपने इंक्लूड की है, कितना वो कॉम्प्रिहेंसिव है, कितना कॉपरेशन आपका स्ट्रॉन्ग है, उस बेसिस पे हम क्या करते हैं काफ़ी सारी कैटेगरीज क्रिएट कर देते हैं। जैसे प्रेफरेंशियल trade agreement हो गया और free trade agreement हो गया, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन एग्रीमेंट है, या जो अभी जिस वर्ड का यूज़ किया गया है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। तो एक एक करके इनको देख लेते हैं।
India ने जो सबसे पहला F T A sign किया था वो श्रीलंका के साथ किया था, जो नाइनटीन नाइंटी एट में हुआ साइन और दो हज़ार से आपका एनफोर्स होना स्टार्ट हुआ। उसके बाद से आप देखोगे कि दोनों के बीच में जो bilateral trade है उसमें एकदम से तेज़ी देखने को मिलती है। फाइन, तो ये जो एकदम से तेज़ी आ रही है ये आती है आपके F T A sign होने के बाद में। तो ऐसी ही हम संभावना जता रहे हैं कि UAE के साथ भी हमारे जो bilateral trade है वो इंक्रीज़ हो, क्योंकि india UAE का जो bilateral trade है India के लिए अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पे हमारा सरप्लस है, मतलब हम UAE को एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, वहाँ से इंपोर्ट कम कर रहे हैं। इसी तरह से हमारा सरप्लस यूएसए के साथ भी है, जो India का सेकंड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, लेकिन चाइना के साथ हमारा क्या है, डेफिसिट है, क्योंकि चाइना से इम्पोर्ट हम बहुत ज़्यादा करते हैं। अब ये जो पूरी लिस्ट है यहाँ पे आप देखोगे कहीं पे P T A preferential trade agreement लिखा हुआ है, कहीं पे लिखा हुआ है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन एग्रीमेंट, और कहीं पे आपको लिखा हुआ दिखेगा कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, है ना। तो ये जो डिफरेंसेज हैं इनको एक बार देख लेते हैं। देखिए प्रेफरेंशियल trade agreement में क्या होगा, एक पॉजिटिव लिस्ट होती है, मतलब ये ये जो गुड्स हैं, फाइन, इन इन वस्तुओं पे आपका जो है हम टैरिफ कम करेंगे, जिससे क्या होगा, इन वस्तुओं के बीच में जो व्यापार है वो इंक्रीज होगा। तो इसके रिगार्डिंग एक पॉजिटिव लिस्ट क्रिएट कर दी जाती है। और India जो मर्कोसूर पीटीए है ये इसका एक एग्जांपल है। मर्कोसूर एक ट्रेडिंग ब्लॉक है जिसमें आपके ब्राज़ील है, अर्जेंटीना है, उरुग्वे है, पराग्वे है, ये चारों कंट्री है। नाइनटीन नाइन्टी वन में ये ट्रेडिंग ब्लॉक बना। तो India का अभी प्रेफरेंशियल trade agreement इनसे है। अब यही और बहुत सारी चीज़ों को अगर इंक्लूड करता है तो वो हो जाता है FTA, मतलब free trade agreement. इसके अंदर क्या होगा, एक नेगेटिव लिस्ट, जैसे यहाँ पॉजिटिव थी, यहाँ पे एक नेगेटिव लिस्ट, FTA में एक नेगेटिव लिस्ट मेंटेन की जाएगी कि केवल इन चीज़ों को छोड़ दीजिए, बाकी सब पे आपके ऑटोमेटिकली हम ये जो ड्यूटीज़ हैं, टैरिफ हैं, टैक्स है, इनको कम कर रहे हैं। तो India श्रीलंका का जो एफ टी एस का एग्जाम्पल है, आसियान कंट्री के साथ हमारा जो FTA है ये इसका एग्जाम्पल है। तो की डिफरेंस क्या हो गया प्रेफरेंशियल trade agreement और free trade agreement में, कि free trade agreement ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है, ये ज़्यादा चीज़ों को यहाँ पे इंक्लूड कर रहा है टैरिफ रिडक्शन के लिए, टैक्स रिडक्शन के लिए। अब आता है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर गुड्स सर्विसेज के अलावा और बहुत सारे एरियाज हैं, जैसे I P R हो गया, कंपटीशन हो गया, इनको भी इंक्लूड किया हुआ है। तो ये क्या हो गया, सी ई पी ए जो अभी हमने साइन किया है, आप देखेंगे जो UAE के साथ अभी हमारा साइन हुआ है, ये क्या हुआ है, India U A E C E P A लिखा हुआ है यहाँ पर, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। ये क्या है, ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है, इसलिए ये अच्छी बात है कि हमने सी ई पी ए साइन किया है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें आपकी इंक्लूड है, कंपटीशन रिगार्डिंग I P R है, इन्वेस्टमेंट है, एवरीथिंग is there. और इसी तरह का सी ई पी ए हमने कोरिया, साउथ कोरिया के साथ साइन किया हुआ है, Japan is also there, fine. और एक और होता है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन एग्रीमेंट, तो ये थोड़ा सा कम कॉम्प्रिहेंसिव रहेगा, फाइन। तो जैसे कि आ, हमने मलेशिया के साथ साइन किया हुआ है। तो ये मेजर मेजर चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। जहाँ तक india UAE की बात है, India और UAE, India का जो थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है UAE, जैसा हमने शुरू में भी डिस्कस किया था, फर्स्ट पे आपका चाइना है।
और सेकंड पे आपका यू एस ए है। जहाँ तक bilateral trade की बात है, दो हज़ार बीस इक्कीस में तैंतालीस बिलियन था, लेकिन अगर हम प्री पेंडेमिक की बात करें तो ये लगभग साठ बिलियन डॉलर पे ऑलरेडी पहुँच चुका है। और इस free trade agreement से हम चाह रहे हैं कि हंड्रेड बिलियन तक आपका पहुँच जाए आने वाले पाँच सालों में। UAE India के लिए वैसे भी महत्वपूर्ण है क्योंकि लगभग पैंतीस लाख इंडियंस वहाँ पे रह रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम this, ये अगर हम इस FTA की बात करें तो यहाँ पे जो बेनिफिट होगा India के एक्सपोर्ट्स को, कौन कौन से एक्सपोर्ट हैं जिनको बेनिफिट होगा, तो आप तो आप देखेंगे जेम्स एंड ज्वेलरी है, टेक्सटाइल है, लेदर है, फुटवियर है, fine, furniture, agri goods, pharma, medical devices, इनको हो रहा है, इंजीनियरिंग गुड्स, ऑटोमोबाइल्स। तो ये सारे के सारे सेक्टर क्या हैं, labour intensive है। labour intensive होने की वजह से India में जॉब प्रॉस्पेक्ट इंक्रीज होंगे। तो मिनिस्टर जो कॉमर्स मिनिस्टर है वो कह रहे हैं लगभग दस लाख जॉब India में क्रिएट होंगे और ये bilateral trade आने वाले सालों में हंड्रेड बिलियन तक पहुंच सकता है। एक और अच्छी बात है कि India के जो मेडिकल प्रोडक्ट्स डेवलप्ड नेशन में जा रहे हैं, जैसे यू के यू एस में जा रहे हैं और वहाँ पे पूरे रिग्रेस प्रोसेस से वो गुजर रहे हैं, तो उन प्रोडक्ट्स को UAE के अंदर नब्बे दिनों के अंदर ही मान्यता प्राप्त हो जाएगी। तो ये एक और अच्छी बात है। और इससे क्या होगा, जो भी फार्मा है या मेडिकल डिवाइसेज है इनके एक्सपोर्ट को भी बढ़ावा मिलेगा। अपार्ट फ्रॉम this U A E को क्या बेनिफिट है, तो UAE के लिए हमने कंसेशन दिए हैं गोल्ड के रिगार्डिंग कि India के अंदर वो गोल्ड को एक्सपोर्ट करते हैं तो वहाँ पे कंसेशन रहेंगे। इसके अलावा उनको metals, minerals, petrochemicals, petroleum products, खजूर जो होते हैं, डेट्स, यहाँ पे कुछ रियायतें दी गई हैं क्योंकि ये रेसिप्रोकल होता है। अगर UAE ने India को कुछ छूट दी है तो India भी UAE को कुछ छूट यहाँ पे देगा। जहाँ तक हम एफ टी एज़ की बात करें, देखिए free trade agreement, तो यहाँ पे India की स्ट्रेटजी यही रही है कि एफ टी एज़ जो होते हैं केवल यही साइन करना ही हमारा पर्पस नहीं है, इससे नेशनल जो इंटरेस्ट है वो भी सॉल्व होना चाहिए। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने आर सी ई पी, ये जो रीजनल free trade agreement है जिसमें दस ये आसियान देश दिख रहे हैं, इसके अलावा आपका Japan, South Korea, okay, China, Australia, New Zealand, ये पंद्रह देश हैं। India ने इसको ज्वाइन करने से मना कर दिया था क्योंकि चाइना के प्रोडक्ट्स की बैकडोर एंट्री का खतरा था। ऑलरेडी चाइना के प्रोडक्ट्स India में बहुत ज़्यादा हैं, तो इसके बाद तो कंडीशन आप इमेजिन कर सकते हैं। तो हमारा ओवरऑल पर्पस है F T A free trade agreement sign करने का कि हमें बेनिफिट हो, और इसी कॉन्टेक्स्ट में India जो है साउथ कोरिया, जापान के साथ, आसियान के साथ अपने free trade agreement को यहाँ पे रीनिगोशिएट कर रहा है कि हमें भी मार्केट एक्सेस बेटर दिया जाए। और ये जो एफ टी एज़ हैं कहीं ना कहीं India के एक्सपोर्ट टारगेट को भी हेल्प करेंगे। जैसे इस साल हम फोर हंड्रेड बिलियन का एक्सपोर्ट टारगेट अचीव करने के बहुत करीब हैं। आने वाले टाइम में अगर India को अपने एक्सपोर्ट बढ़ाने हैं तो इस ये जो फेवरेबल एफ टी एज़ हैं India के लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। So this is all. P D F of the session will be available on this Telegram. इसके अलावा आपकी फ्री टेस्ट, ये जो पेड टेस्ट सीरीज हैं जहाँ पे थ्री थाउजेंड के साथ आपको जी एस और सी सेट के टेस्ट अवेलेबल कराए जा रहे हैं, इसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, फ्री कॉम्बैट में हिस्सा ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपनी नीड के अकॉर्डिंग प्लान चूज़ कर सकते हैं। Put the code R B live to get ten percent extra off and personalize guidance. Similarly you can go for iconic subscription, ये फीस स्ट्रक्चर है। आइकॉनिक में आपको पर्सनल कोच अलॉट हो जाते हैं, लाइव मेंटरिंग बेनिफिट आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। ऑप्शनल ये ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शन की फ़ी है और लोन फैसिलिटी लिंक आपको मिल जाता है। नए बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं प्रीलिम्स के लिए। स्कोर बूस्टर टेस्ट सीरीज और फ्री टेस्ट सीरीज से भी आप अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। So this is all, don't forget to like, share and subscribe. All the best, have a great day.